तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते होंगे, ईद के खास मौके पर 11 अप्रैल को सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी बॉलीवुड के खिलाड़ी अक्षय कुमार और टाइगर श्रॉफ की फिल्म Bade Miyan Chote Miyan, जिसने सिनेमाघरों में 18 दिन पूरे कंप्लीट कर लिए हैं और फिल्म को रिलीज हुई आज सिनेमाघरों में 19वां दिन चल रहा है। तो वहीं दूसरी तरफ Bade Miyan Chote Miyan के सामने थी बॉलीवुड के सिंघम अजय देवगन की फिल्म मैदान, और मैदान ने भी सिनेमाघरों में 18 दिन पूरे कंप्लीट कर लिए हैं। फिल्म को रिलीज हुई आज सिनेमाघरों में 19वां दिन चल रहा है। तो फिलहाल बात करने वाले हैं इस वीडियो में Bade Miyan Chote Miyan और मैदान फिल्म के पूरे 19 दिनों के world wide box office collection के बारे में। 18-18 दिन पूरे कंप्लीट हो चुके हैं, तो 18 दिनों में ये फिल्में कितनी कमाई करने में कामयाब रही, फिल्मों का पूरे वर्ल्ड में टोटल कितना कलेक्शन हो चुका है और आज अपने 19वें दिन ये फिल्म कितनी कितनी कमाई करने वाली है। तो दोस्तों बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। लेकिन दोस्तों उससे पहले अगर आप बॉलीवुड के खिलाड़ी अक्षय कुमार, टाइगर श्रॉफ और बॉलीवुड के सिंघम अजय देवगन को एक बेहतरीन अभिनेता मानते हैं तो इस वीडियो को दिल से लाइक करें और साथ ही साथ इस चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों अगर बात करें सबसे पहले Bade Miyan Chote Miyan की, तो ये एक एक्शन थ्रिलर फिल्म थी जो कि अली अब्बास जफर के डायरेक्शन में बनी थी, जिसको प्रोड्यूस किया था जैकी भगनानी, वाशु भगनानी और दीपशिखा देशमुख ने। फिल्म में हमें अक्षय कुमार, पृथ्वीराज सुकुमारन, टाइगर श्रॉफ, मानुषी छिल्लर, सोनाक्षी सिन्हा और रोनित रॉय अहम किरदारों में नजर आए थे और फिल्म का जो बजट था वो 350 करोड़ रुपए का था। हालांकि Bade Miyan Chote Miyan से बहुत ज्यादा उम्मीदें थी, फिल्म के ऊपर बहुत ज्यादा मेहनत की गई थी, बहुत ज्यादा पैसा खर्च किया गया था, फिल्म को बनने में भी सालों लगे थे और फिल्म का प्रमोशन भी बहुत बड़े लेवल पर किया गया था। लेकिन दोस्तों ईद का मौका था, लेकिन फिर भी मैं आपको बताता चलूं कि Bade Miyan Chote Miyan ने बॉक्स ऑफिस पर जिस तरह से परफॉर्म किया वो बहुत ही निराशजनक किया, क्योंकि Bade Miyan Chote Miyan को किसी ने पसंद ही नहीं किया और फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर अभी तक जो किया है वो वाकई बहुत ही ज़्यादा खराब किया है, क्योंकि दर्शक जब सिनेमाघरों में फिल्म को देखने के लिए गए नहीं तो फिल्म का नुकसान ही होना था और यही हुआ है Bade Miyan Chote Miyan के साथ। अगर मैं बात करूं फिल्म के अभी तक के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की, तो अपने पहले दिन यानी कि ओपनिंग डे पर 36 करोड़ 33 लाख रुपए कमाने के बाद फिल्म का जो 4 दिनों का वीकेंड था वो 40 करोड़ 80 लाख रुपए इंडिया से नेट था, तो वही फिल्म ने पूरे वर्ल्ड में 96 करोड़ 18 लाख रुपए कमा लिए थे। उसके बाद 15वें दिन फिल्म ने कमाए थे 80 लाख रुपए, 16वें दिन फिल्म का कलेक्शन था 40 लाख रुपए, 17वें दिन फिल्म ने कमाए 65 लाख रुपए, 18वें दिन फिल्म का तीसरा संडे था तो 18वें दिन फिल्म ने कमाए 1 करोड़ 25 लाख रुपए। जा दोस्तों संडे की बात कर रहा हूं, कल की, यानी कि तीसरा संडे था फिल्म का, 18वां दिन, तो 1 करोड़ 25 लाख रुपए फिल्म ने कमाए। और आज 19वां दिन है तो आज ही फिल्म कम से कम 40 लाख रुपए के आसपास ही कमाई करेगी। और फिल्म का जो 19 दिनों का टोटल कलेक्शन है वो इंडिया के अंदर 62 करोड़ रुपए हो चुका है। वहीं फिल्म पूरे वर्ल्ड में लगभग 148 करोड़ रुपए के आसपास पहुंच जाएगी। और दोस्तों फिलहाल तो ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर बहुत बड़ी डिसास्टर हुई है।
चलिए बात करते हैं अजय देवगन की फिल्म मैदान की। हालांकि मैदान फिल्म से भी बहुत ज़्यादा उम्मीदें थी। शैतान इससे पहले बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट हो चुकी थी। मैदान को भी बहुत ज़्यादा अच्छी तारीफ़ें मिली थी। रिलीज से पहले ही लोगों ने फिल्म की खूब तारीफ़ें की थी, लेकिन मैदान फिल्म को भी बॉक्स ऑफिस पर वो प्यार नहीं मिला जो कि इस फिल्म को मिलना चाहिए था। आपको बताता चलो मैं कि मैदान एक बायोग्राफिकल स्पोर्ट्स ड्रामा फिल्म थी जिसको डायरेक्ट किया था अमित शर्मा ने और फिल्म को प्रोड्यूस किया था आ, फिल्म को प्रोड्यूस किया था जी स्टूडियोज और बोनी कपूर ने। और फिल्म में हमें अजय देवगन के साथ प्रिया मणि नजर आई थी। और दोस्तों फिल्म का जो बजट था वो लगभग 100 करोड़ रुपए था। ऑफिशियली आपको बता रहा हूँ 100 करोड़ रुपए बजट था फिल्म का। लेकिन अगर मैदान फिल्म की हम कमाई की बात करें तो पेड प्रीव्यूज का मिला के फिल्म का जो पहले दिन का कलेक्शन था वो सात करोड़ दस लाख रुपए था। वही फिल्म ने पूरे वर्ल्ड में दस करोड़ सत्तर लाख रुपए कमा लिए थे। और फिल्म का जो चार दिनों का वीकेंड था वो बाईस करोड़ बाईस लाख रुपए इंडिया से नेट था। वही फिल्म ने पूरे वर्ल्ड में इकतीस करोड़ छियासी लाख रुपए कमा लिए थे। उसके बाद पंद्रहवें दिन फिल्म का कलेक्शन रहा अस्सी लाख रुपए का। सोलहवें दिन फिल्म ने कमाई पिछहत्तर लाख रुपए। सत्रहवें दिन यानी कि अपने तीसरे सैटरडे को फिल्म ने एक करोड़ पचास लाख रुपए कमाए। और अट्ठारहवें दिन यानी कि फिल्म का जो तीसरा संडे था कल, फिल्म ने कमाए एक करोड़ नब्बे लाख रुपए। और फिल्म की जो टोटल कमाई है अट्ठारह दिनों की वो तैंतालीस करोड़ पंद्रह लाख रुपए इंडिया से नेट हो रही है। तो वही फिल्म पूरे वर्ल्ड में पैंसठ करोड़ रुपए के आसपास पहुंच रही है। और दोस्तों मैदान फिल्म भी बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप चल रही है। और आज उन्नीसवां दिन है फिल्म का, तो आज ये फिल्म लगभग लगभग तीस से चालीस लाख रुपए करेगी। और दोस्तों मैदान फिल्म का भी अगर देखा जाए तो अब कुछ नहीं हो सकता है, लेकिन फिर भी Bade Miyan Chote Miyan या मैदान, आपको कौन सी फिल्म पसंद आई थी कमेंट में जरूर बताइएगा।